और चले अब खबरों में आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं सीहौर की जहां बुद्नी विधान सभा पर वोटिंग कल होनी है और तैयारिया लगभग पूरी हो चुकी है 2,86,000 मतदाता यहां पर फैसला करते हुए नजर आएंगे प्रत्याशों के भाग का फैसला करेंगे बुद्नी विधान सभा शेतर में कुल 2,86,799 मतदाता है इसमें से 1,33,280 महिला मतदाता है 1,43,111 पुरिश मतदाता है वहीं थर्ड जरंडर मतदाताओं की बात करें तो 6 और सर्विस वोटर्स 194 हैं मतदान के लिए बुद्नी में 363 मतदान केंद्र बनाए गए हैं जो मीदवारों की किसमत का फैसला करेंगे तयारिया निर्वाचन आयोग की ओर से पूरी कर ली गए हैं पुलिस प्रशासन की अगर बात करें तो यहांपर पुलिस प्रशासन की ओर से भी सुरक्षा के पुखता इंतजाम बुद्नी विधान सभा पर कल वोटिंग होनी है, बुद्नी विधान सबा सीट भारती चुनता पार्टी का गड़ रही है पूर्वो मुख्य मंत्री शिबराज सिंग चोहान का इबार इस सीट से विज़े रही है और अब कल यहाँ पर वोटिंग होनी है कल 2,56,000 मद्दाता, 1,33,260 महिला मद्दाता, 1,43,000 पुरुष मद्दाता थर्ड जेंडर मद्दाता की बात करें तो 6 और सर्विस वोटर्स 194 कबर पर जादा जानकारी के साथ से होगी शिबराज हमारे साथ जोड़ चुके हैं अपडेट लेंगे शिबराज यहां कल वोटिंग होनी है, हाई प्रोफाइल ये सीट और क्या कुछ तयारियां पुलिस प्रशासन की ओर से साथ अगर निर्वाचन आयोग की भी बात करें तो मतदान के लिए कितनी तयारियां बताना चाहूंगा मदवदेश की सबसे हाई प्रोफाइल सीट बुधनी है और बुधनी में कल मतदान है जिसको लेकर निर्वाचन आयोग ने पूरी तरह से अपनी तयारियां कर ली है अगर वोटर्स की बात करें तो दो लाग शिवतर अजार यहां पर वोटर्स है जिनमें 363 मतदान केंदर बनाए गए हैं जिनमें कई सब्वेदन सील भी मतदान केंदर है जिसको लेकर भी वहाँ पर तमाम जो पुलिस करमिये वो तैनात रहेंगे पूरी तरह से जो चुना होगा अगर बुदिनी सीट की बात करें तो भाशपा का गड़ मानी जाती है रमा कांत भारगों यहां से बाशपा के परदाशी है और राश कुमार पडेल जो है कॉंग्रेस के परदाशी है साइथ कई पार्टियों के जो उमिद्वार है वो भी यहां पर मौजूद है और दिनी की बात करें तो किरार समाज का एक बड़ा बर्चस हो यहां पर रहा है और खादी समाज का भी एक बड़ा बर्चस हो रहा है क्योंकि पूर मुक्मंती शिवरासी चोहान यहां पर किरार समाज से आते हैं लेकिन अब राजकुमार पडेल जो किरार समाज से ही वो ब्रामन समाज से आते हैं, ऐसे में जो ब्रामन समाज का वोटर से जरूर रमाकांद भारगों को सपोर्ट करेगा, लेकिन शिवराज सीन चोहान ने जो लीड बनाई थी, हमने 2023 के चुनाओं में देखा, वो लीड जरूर एक कहीं न कई कमजोर BJP के पक्ष में नजर वो तो देखने वाली बात ये होगी, कि 13 नवंबर को बुदिनी में किसका परचम लहराता है, जी, शिवराज जिस तरीके से देख रहे हैं, भारतिय जनता पार्टी का ये गड़ है, और BJP के दिगच लगतार चुना प्रचार में पूरी ताकत जोगती हुए नजर आ रहे अब तक हमने कल शाम कोई चुनाओ का माहोल थमा, इससे पहले हमने लगतार देखे, कि मदबदेश की बुदिनी में लगतार दिगचो के दोरे रहे, BJP की बात करें तो मदबदेश के मुक्यमंति डॉक्टर मौहन यादव की लगबग सास सबाएं यहां पर हुई है, और के दो बड़ी जनसबाओं को यहां पर संबोधित करते हुए नेजर आए, अगर कॉंग्रेस की बात करें तो जीतो बड़वारी लगतार उनके दोरे रहे, उन्होंने भी छोटे-छोटे गाओं का यहां पर दोरा किया, और पूर मुक्वंति दिगवेजे सिंग, सहीत तमाम जो दिगजे उन्होंने अपनी ताकत जोकी, लेकिन अगर बुदिनी सीट की बात करें तो हमने देखा है कि शिवराज सीन चोहान इसी सीट से कई बार विधायक बने और मद्वपरदेश के मुख्यमंत्री बने, यानि यह सीट पूरी तरह से भाश्वा घगड़ है, लेकि कॉंग्रेस की पूरी इसमें कोशिस रही सेंद लगाने की, हाला कि अब यह तो चुनाओं के बाद ही बता चलेगा, यानि तरह से तयारियां पूरी हैं और प्रचार प्रसार में दोनों ही पार्टियों ने पूरी ताकत जोकी, अब देखने वाली बात होगी कि कॉंग्रेस जो है भारतिय जंता पार्टी के किले को भेद पाती है नहीं, तमाम जानकारी साज़ा करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया